Hello friends, welcome to my channel. आज मैं ये वीडियो बना रहा हूँ मेरा Bank Nifty Expiry Trade के ऊपर। तो लेट्स एनालाइज uh, मैंने क्या ट्रेडिंग किया आज और how I manage to capture the Bank Nifty price price action. So मैंने आज uh, आपके लिए ये एक Bank Nifty का फाइव मिनट्स चार्ट्स पे uh, कुछ ट्रेंड लाइंस बनाई है। सो, जैसे आप देख सकते हो Bank Nifty एक बहुत ही बड़ा गैप डाउन खुला, फिर एक अपसाइड रिट्रेसमेंट, फिर डाउन साइड, फिर अप अगेन, फिर डाउन, सिमिलर लो पॉइंट पे तीनों के लोज सेम है, वो नीचे जा नहीं पाया और एक ही रेंज में कंसोलिडेट हो रहा था। तो उसके बाद के Price Action अगर हम देखेंगे तो हमें एक अपर साइड के लेवल के आसपास एक कंसोलिडेशन दिखाई दिया और फाइनली ब्रेकआउट। तो जब ये ब्रेकआउट आया तब मैंने thirty six, thirty five seven hundred की पुट और कॉल दोनों सेल कर दी। सो एक्सपेक्टेशन थी कि Bank Nifty बहुत ज़्यादा मूवमेंट ना दिखाए, इसीलिए मैंने पुट एंड कॉल दोनों बेचे थे। तो लेट्स सी दिस ट्रेड्स. जैसे आप देख सकते हो दोनों के प्रीमियम्स भी अच्छे खासे मिले थे, तो 200 एंड 242। सो मेरी जो रेंज बन रही थी वो 440 पॉइंट्स प्लस एंड माइनस दोनों साइड पे। और जब वहाँ से एक बड़ी मूव मिली और एक अपसाइड दिखाई दी तो मेरा जो कॉल था वो लॉस देने लग गया और आ, सामने पुट पैसे दे रहा था, लेकिन आ, जो लॉस था वो कहीं ना कहीं थोड़ा ज़्यादा हो रहा था। तो I had to basically either adjust my position और you know book my losses. और उसके बाद Bank Nifty ने फिर से एक कुछ टाइम के लिए कंसोलिडेशन दिया और उसके बाद एक और बड़ा ब्रेकआउट मिला। तो अगर हम यहाँ पे एक ट्रेंड लाइन बनाते हैं सो वी कैन सी कि it was moving respecting this trend line, और उसी ट्रेंड लाइन में एक बड़ा अप मूव दिखाई दे रहा था from the low point to the top point. तो इतना बड़ा लॉस मैं ऑब्वियसली होल्ड नहीं कर सकता, तो मुझे मेरा कहीं ना कहीं रिस्क मैनेजमेंट करना था। सो uh, मैंने इवेंचुअली uh, अपना लॉस बुक कर लिया। तो वो भी दिखाता हूँ मैं पोजीशन। बट यहाँ पर देखिए एक नैरो कंसोलिडेशन, सिमिलर कंसोलिडेशन हमें यहाँ पर भी दिखाई दिया था। और it's like a small smaller time frame पे you can say little bit of pole and flag pat kind of pattern, जहाँ पे जिस साइड पे ब्रेक ब्रेकआउट मिलेगा उस साइड के उसके against I was planning to sell, because आज आज मैं ऑप्शन बाइंग के लिए नहीं जा रहा था, I was planning to sell the options. So अगर अप साइड ब्रेकआउट मिलेगा तो I would sell the put, and अगर डाउन साइड ब्रेकडाउन मिलेगा तो I would sell sell the call. जैसे लास्ट हाफ में अगर आप देख सकते हो एक अच्छा खासा डाउन साइड मिला, जब मैंने वहाँ पर थर्टी सिक्स टू हंड्रेड और थर्टी सिक्स थ्री हंड्रेड के पुट ऑप्शंस को सेल किया और मुझे वहाँ पर अच्छा खासा Profit हुआ।
Let's go and see my position. So यहाँ पर मैंने दोनों थर्टी फाइव सेवन हंड्रेड का सी जो मैंने बाई किया था उसको मैंने थ्री नाइन्टी फोर पे uh, पहला बाइंग था टू हंड्रेड पे, सेकंड मैंने हंड्रेड क्वान्टिटी से एवरेज की, फिफ्टी क्वान्टिटी से एवरेज आउट किया थ्री नाइन्टी वन पे और इवेंचुअली मैंने लॉसेस बुक किया एट फाइव वन टू। और जो पुट बाई किया था टू फोर्टी टू पे उसका Profit मैंने बुक किया एट ट्वेंटी टू। सो वहाँ पर टू ट्वेंटी पॉइंट्स मिले, लेकिन जो लॉस कहीं हुआ वो कहीं ना कहीं थोड़ा ज़्यादा हुआ। तो देखते हैं यहाँ पर थर्टी फाइव सेवन हंड्रेड का सी में I lost around thirty seven thousand and I gained in put around twenty two, so fifteen thousand का नेट नेट लॉस हुआ। Uh, जैसे एट द टॉप जब आप देख सकते हो एक अपसाइड मूव मिली। नॉर्मली एक्सपायरी पे we see both sides movement. अगर इनिशियल लेवल पे डाउन साइड जा रहा है तो सेकंड हाफ में प्रोबेबिलिटी हाई हो जाती है कि वो बाउंस बैक करे। दिस इज़ बिकॉज दोनों साइड के प्रीमियम्स को you know decay मिलता है and large money basic smart money basically tries to eat premiums on both sides. So this comes with my experience of trading in Bank Nifty for many uh, uh, many expiries now. और इसीलिए मैं एक्सपेक्ट कर रहा था कि एक डाउनवर्ड मूव कभी भी आ सकती है, वन वे डायरेक्शन मैं एक्सपेक्ट नहीं कर रहा था। और जैसे आप देख सकते हो ये जो फाइनल लेग अपसाइड का मिला उसके बाद एक स्ट्रॉन्ग कैंडल ने उसे एक बड़ा रिजेक्शन मिला। उसी टाइम पे मैंने थर्टी सिक्स टू हंड्रेड की <clears throat> कॉल बेची, आप देख सकते हो, और मेरी क्वांटिटीज़ भी ज़्यादा थी। फोर हंड्रेड पहली बेची at one forty two and second time मैंने फोर हंड्रेड और एक और डबल ऐड कर लिया जब कैंडल क्लोज हो गए नीचे तो वन फोर्टी फाइव के लेवल पे अराउंड two forty two forty one almost एक मिनट का डिफरेंस पे। और पुट के पुट कॉल्स के जो प्रीमियम्स होते हैं वो बहुत ही ज़्यादा वोलेटाइल होते हैं, स्पेशली जब Bank Nifty कोई बड़ा मूव करता है। और उसके बाद एक अच्छा खासा डाउन साइड अप मूव मिला। उसके बाद मैंने थर्टी सिक्स थ्री हंड्रेड की भी कॉल बेची और आप देख सकते हो वहाँ पर थ्री हंड्रेड क्वान्टिटीज़ थी, सो हंड्रेड एंड नाइन पे। तो माई माई एक्सपेक्टेशन वाज कि Bank Nifty यहाँ से रिट्रेस करेगा और या तो फिर जस्ट कंसोलिडेट करेगा उसी लेवल के आसपास, जो कि हमने देखा थोड़ा रिट्रेसमेंट किया और उसने कंसोलिडेशन भी दिखाया। दोनों में मुझे अच्छा Profit हुआ। मैंने ये ऑलमोस्ट ज़ीरो पे निकाल दी पॉइंट थर्टी पैसे। और देख सकते हो यहाँ पर थर्टी सिक्स टू हंड्रेड उसकी जो कॉल सेल की थी उसमें ऑलमोस्ट वन लाख फोर्टीन थाउजेंड का Profit हुआ और थर्टी सिक्स थ्री हंड्रेड में ट्वेंटी थाउजेंड का। सो, ये जो मेरी पोजीशन थी वो मैं एक्चुअली कल कैरी ओवर करके गया था। थर्टी सिक्स सिक्स हंड्रेड का कॉल बेचा था और थर्टी सिक्स सिक्स हंड्रेड का पुट।
तो जैसे आप देख सकते हो Bank Nifty बहुत बड़ा गैप डाउन खुला और इनिशियली जब मैंने देखा स्टार्टिंग में तो मेरे लॉसेस कहीं ना कहीं थोड़े ज़्यादा थे as compared to my profits, but uh, was well within my managing limits. So normally on a, any trading given day I can actually manage up to 40, 50, 60,000 का loss, and uh, today I was seeing around 30, 25, 30,000 का loss. So it was not a panic scenario for me. And uh, इसलिए मेरी पोजीशन साइजिंग uh, uh, कल जो मैंने ली थी वो सिर्फ हंड्रेड क्वान्टिटीज़ थी। उसके बाद मैंने थर्टी सिक्स हंड्रेड का कॉल भी बेचा जब uh, वहाँ पर थर्टी सिक्स हंड्रेड के आसपास ही था Bank Nifty और वहाँ पर एक रेड कैंडल से अपसाइड कहीं ना कहीं मुझे लग रही थी कि शायद रुक जाएगी, लेकिन वो मेरा कॉल गलत हुआ और वहाँ पर भी मुझे लॉस बुक करना पड़ा। एंड जैसे आप देख सकते हो loss that basically gave me a loss of around 77,000 and basically that took away my profits uh, जो मुझे इंट्राडे में हो रहे थे, एंड uh, मेरा अकाउंट एक बार फिर पॉजिटिव uh, से नेगेटिव हुआ, but then that was still fine. I eventually अगर मैं होल्ड करता उस पोजीशन को तो I would have still made money, but as market है we don't know which direction the market will go, so you have to basically manage your losses. And कहीं ना कहीं मुझे मेरा स्टॉप लॉस प्लेस करना पड़ा और बेसिकली पोजीशन से बाहर आना पड़ा। लेकिन जब नेक्स्ट मौका मिला तो फिर भी मैं मैंने री एंट्री की thirty six two hundred and thirty six three hundred के कॉल्स पे और basically those profits were you know substantially more to recover my losses and basically make overall profit of one lakh plus. So almost ninety nine thousand का Profit पे मैंने बुक किया है। और।